Hello everyone, welcome to NETJRFMIND. Friends, आज हम कवर करने वाले हैं पेपर वन का unit one teaching aptitude. जैसा कि आपको पता होगा कि पेपर वन में आपकी दस यूनिट होती हैं, जिसमें सबसे पहले यूनिट है आपकी Teaching Aptitude. हमारा एग्ज़ाम जो है वो काफ़ी पास आ चुका है, इसीलिए हमारी कोशिश है कि हर यूनिट को हम सिर्फ एक क्लास के अंदर Complete कर पाएँ, ठीक है। तो आज जो Teaching Aptitude है फ्रेंड्स, आज हम पूरा Complete Teaching Aptitude को इसी क्लास में कवर करेंगे, ठीक है। बस आपका साथ हमें चाहिए, ठीक है। अगर आपका सपोर्ट रहा, आपका प्यार हमें मिला, तो हम कोशिश करेंगे कि जो बाकी की यूनिट हैं, लाइक रिसर्च एप्टीट्यूड हो, कम्युनिकेशन हो, या जितनी भी यूनिट हैं, हम उनको सिर्फ एक एक क्लास में Complete करें, ठीक है। हो सकता है कि आज थोड़ी सी हमारी क्लास ये बड़ी हो जाए, क्योंकि बड़ी होना जायज़ है। अगर हम पूरा Teaching Aptitude कवर करते हैं तो क्लास हमारी थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी, लेकिन आपको ये क्लास पूरा देखना है। और मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि अगर आप इस क्लास को पूरा करते हैं तो आपका Teaching Aptitude जो है वो बिल्कुल Complete हो जाएगा, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास Teaching Aptitude, ठीक है। आज सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Teaching Aptitude के अंदर हम क्या सब पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो कुछ टॉपिक के नाम मैं आपको बता रही हूं, बाकी आप क्लास के दौरान देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम Teaching Aptitude में मॉडलिटीज़ ऑफ टीचिंग देखेंगे, ठीक है। इसके बाद हम मॉडल्स ऑफ टीचिंग को देखेंगे। मॉडल्स ऑफ टीचिंग में हम क्या पढ़ते हैं, जैसे कि पैडागोजी मॉडल है आपका, एंड्रागोजी मॉडल है, ह्यूटागोजी मॉडल है, ठीक है। इसके बाद हम मेथड्स ऑफ टीचिंग को भी समझेंगे, जिसमें टीचर सेंटर्ड मेथड क्या होता है, लर्नर सेंटर्ड मेथड क्या होता है, ठीक है। इसके बाद हम ब्लूम्स का टैक्सोनॉमी, जो कि डोमेन्स ऑफ लर्निंग है, उसको हम समझेंगे, ठीक है। उसमें तीन डोमेन होते हैं। इसके बाद हम जीन पियाजे का स्टेज ऑफ डेवलपमेंट को समझेंगे, क्या होता है। जितनी भी थ्योरी हैं Teaching Aptitude की, आज हम वो सब समझने वाले हैं, ठीक है। लेवल्स ऑफ टीचिंग को हम समझेंगे, जिसमें तीन लेवल होते हैं। मेमोरी लेवल क्या होता है, अंडरस्टैंडिंग लेवल क्या होता है और रिफ्लेक्टिव लेवल क्या होता है, ठीक है। ये आपकी आज की पूरी क्लास का एक छोटा सा इंट्रो है, ठीक है, एक छोटा सा ट्रेलर है, आप ऐसा मान सकते हैं। जितनी भी थ्योरी हैं, लाइक जॉन डेवी का प्रोग्रेसिव एजुकेशन क्या है, ठीक है, तो ये सब आज हम आज की क्लास में हम देखने वाले हैं, ठीक है। और आपका हम डेल का कोन ऑफ एक्सपीरियंस क्या होता है, ठीक है, थॉर्नडाइक का ट्रायल एंड एरर थ्योरी क्या है। तो ये सारी जो थ्योरी हैं, कॉन्सेप्ट हैं Teaching Aptitude से रिलेटेड, आज की इस क्लास में हम Complete देखने वाले हैं, ठीक है। तो आपको ये क्लास शुरू से आखिर तक देखनी है, ठीक है, बिल्कुल भी इसको स्किप नहीं करना है। एक बार बैठकर आराम से देख लीजिए, साथ में अपने नोट्स बना लेना। आपका Teaching Aptitude unit one जो है वो बिल्कुल अच्छे से Complete हो जाएगा।
फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि Teaching Aptitude से दो प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। पहला, ऐसे क्वेश्चन आपको कुछ मिलेंगे Teaching Aptitude से जो आपकी कॉमन सेंस से सॉल्व हो जाएंगे, और दूसरा जिसके लिए आपको एक स्पेसिफिक नॉलेज का होना ज़रूरी है। आप उनको कॉमन सेंस से सॉल्व नहीं कर सकते अगर आपको उन, आपने उनको नहीं पढ़ा है। जैसे कि जो थ्योरीज होती हैं Teaching Aptitude की, जो मॉडल्स होते हैं, ठीक है, कुछ स्पेसिफिक टर्म होती है उनसे रिलेटेड, उन वर्ड्स को अगर आपने पहचान लिया तो आप इन क्वेश्चंस को भी फिर इजीली सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास। और सबसे पहला टॉपिक है हमारा मोडेलिटीज़ ऑफ टीचिंग। मोडेलिटीज़ का मतलब होता है तौर तरीके। ठीक है, तौर तरीके। तो टीचिंग करते समय कौन-कौन से तौर तरीके होते हैं या टीचिंग के क्या तौर तरीके होते हैं, तो वही हम देखने वाले हैं मोडेलिटीज़ ऑफ टीचिंग में। यहाँ पर आप एक बात याद रखेंगे कि जितनी भी मोडेलिटीज़ हैं टीचिंग की, टीचिंग इन सबसे बड़ा होता है। ठीक है, टीचिंग इन सबसे बड़ा होता है। टीचिंग का असली मतलब क्या होता है? टीचिंग का मतलब ये नहीं है कि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दें या कुछ फैक्ट हम बता दें। टीचिंग का असली मतलब होता है फ्रेंड्स, आ, किसी भी स्टूडेंट की एक क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करना। क्रिटिकल थिंकिंग ये वर्ड आप याद रखेंगे क्योंकि टीचिंग का असली मतलब यही होता है, किसी भी व्यक्ति की क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करना। ठीक है, तो चलिए हम एक एक कर कर सारी मॉडलिटीज़ को समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले है आपका ट्रेनिंग। ठीक है, क्वेश्चन आपसे जो आता है वो इस तरीके से आएगा, टीचिंग वर्सेस ट्रेनिंग। ठीक है, तो टीचिंग वर्सेस ट्रेनिंग, टीचिंग क्या होता है और ट्रेनिंग क्या होता है, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, देखिए ट्रेनिंग का क्या मतलब होता है। ट्रेनिंग का सीधा सा मतलब है किसी भी व्यक्ति की जो एबिलिटीज़ हैं, योग्यता है, उसको डेवलप करना, कोई स्पेसिफिक स्किल को डेवलप करना। ट्रेनिंग का मतलब होता है किसी व्यक्ति की कोई स्पेसिफिक स्किल को डेवलप करना। इस वर्ड को आप यहाँ पर याद रखेंगे, ड्रिल वर्ड। ड्रिल वर्ड जो है कहीं भी अगर ट्रेनिंग की स्टेटमेंट होगी, ड्रिल का यहाँ पर मतलब होता है अभ्यास से, प्रैक्टिस से, एक्सरसाइज से। ठीक है, ड्रिल का मतलब यहाँ पर क्या है, अभ्यास से है, किसी चीज़ की प्रैक्टिस से है। तो ये ट्रेनिंग की स्टेटमेंट में ये वर्ड आपको ज़रूर मिलेगा, ड्रिल वाला। तो आप यहाँ से इस वर्ड से समझ सकते हैं। ये बहुत ही टू दी पॉइंट नोट्स मैं बनाई हूँ। ठीक है, एकदम की वर्ड्स हैं, आप इन की वर्ड्स को याद रखेंगे। आपको आ, इसके बाद हम एक पी वाई क्यू का जितना भी Teaching Aptitude के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं ना, मैं वो लेकर आऊँगी। इसीलिए आ, आप यहाँ पर हर एक वर्ड को अच्छे से समझेंगे, तभी आप जो मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की वीडियो लेकर आऊँगी तभी आप उनको वहाँ पर समझ पाएंगे। ठीक है, कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो ट्रेनिंग का सिंपल सा मतलब होता है डेवलप एबिलिटीज़, कोई स्पेसिफिक स्किल को डेवलप करना, ड्रिल करना, अभ्यास करना। ठीक है, दूसरा मॉडलिटीज़ हमारी है, मॉडलिटीज़ का मतलब क्या होता है, तौर तरीके। तो दूसरा है हमारा इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शंस का मतलब होता है निर्देश देना, ठीक है। जब आप किसी व्यक्ति को निर्देश देते हैं तो वो स्टेप बाय स्टेप निर्देश देते हैं, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप का क्या मतलब है, सपोज़ कीजिए अगर मैं आपको बताती हूँ कि नेट एग्ज़ाम कैसे क्लियर किया जाए, तो मैं आपको एक स्टेप बाय स्टेप निर्देश दूंगी। जैसे कि सबसे पहले आप सिलेबस देखिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिए, है ना, उसके बाद जो है अपने नोट्स बनाइए यूनिट बाय यूनिट। तो स्टेप बाय स्टेप निर्देश दे रहे हैं हम किसी चीज़ के लिए। या फिर आप दूसरा एग्जाम्पल ले सकते हैं, अगर आपको किसी को खाना पकाने की कोई रेसिपी बतानी है, ठीक है, तो आप उसको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि पहले तेल मतलब उसमें डालिए, उसके बाद जो भी प्रोसेस होता है, जो भी स्टेप होता है, ठीक है, आप उसको करिए। तो इंस्ट्रक्शंस का मतलब होता है निर्देश देना। कोई व्यक्ति किसी को स्टेप बाय स्टेप निर्देश देता है, ये वर्ड आप याद रखेंगे। To provide step by step directions so another can complete a task. यहाँ पर एक व्यक्ति दूसरे को स्टेप बाय स्टेप डायरेक्शन देता है, निर्देश देता है, जिससे कि दूसरा व्यक्ति अपने टास्क को कंप्लीट कर सके, ठीक है। This is directive. Instructions, निर्देश देने की प्रक्रिया में एक पर्सन जो है वो एक्टिव होता है और दूसरा पैसिव होता है, ठीक है। यहाँ पर इंफॉर्मेशन का जो फ्लो है वो वन वे होता है, सिर्फ एक साइड से होता है, ठीक है। तो ये हमारा दूसरा मॉडलिटीज़ था टीचिंग का, इंस्ट्रक्शंस, ठीक है। क्वेश्चन हमेशा आपसे बनेंगे teaching versus instructions, teaching versus training, ठीक है। तीसरी मॉडलिटीज़ है आपकी कंडीशनिंग। तो इन जो कॉन्सेप्ट है ना, ये छोटे-छोटे आपको समझना पड़ेगा इनको। कंडीशनिंग का क्या मतलब होता है, देखिए कंडीशनिंग का मतलब होता है किसी भी व्यक्ति को अच्छा बुरा सिखाना विद रीइंफोर्समेंट। रीइंफोर्समेंट वर्ड आप याद रखेंगे, रीइंफोर्समेंट का मतलब होता है सुदृढ़ीकरण, ठीक है। किसी भी व्यक्ति को अच्छा बुरा सिखाना, बचपन से ही हमें हमारी कंडीशनिंग की जाती है, हमें बताया जाता है कि ये चीज़ अच्छी होती है, ये चीज़ बुरी होती है, और हम उन चीज़ को मान लेते हैं, ठीक है। जैसे बड़ों का सम्मान करना अच्छी चीज़ है, चोरी करना बुरी चीज़ है, तो बचपन से ही हर हमारी जो है कंडीशनिंग की गई है। तो I hope कि आपको समझ आया हो। कंडीशनिंग का मतलब होता है किसी को अच्छा बुरा सिखाना विद रीइंफोर्समेंट, बाध्यता के द्वारा, ठीक है। चौथा है इंडोक्ट्रिनेशन। इंडोक्ट्रिनेशन का क्या मतलब होता है, देखिए इंडोक्ट्रिनेशन का सिंपल सा मतलब है पहले से बने बनाए सिद्धांत, पहले से जो भी सिद्धांत बने बनाए हैं ना उसको एक्सेप्ट करना। देखिए teaching someone to accept a set of beliefs without questionings, जो भी पहले से बने बनाए सिद्धांत हैं, बिलीफ्स हैं, उन पर बिना क्वेश्चन किए हुए उनको एक्सेप्ट करना ही इंडोक्ट्रिनेशन है। तो इंडोक्ट्रिनेशन का मतलब क्या है, सिंपल सा, पहले से बने बनाए सिद्धांत को बिना उन पर क्वेश्चन किए हुए एक्सेप्ट करना ही इंडोक्ट्रिनेशन है। One way imposition of ideas from the teacher to the student, यहाँ पर एक तरफा, एक तरफा अपने विचारों का इम्पोजिशन होता है, ठीक है, टीचर से स्टूडेंट की तरफ, स्टूडेंट पर, ठीक है। तो यही आपका इंडोक्ट्रिनेशन है।
एक कॉन्सेप्ट है आपका लर्निंग। देखिए यहाँ पर आप समझिए लर्निंग क्या होता है। लर्निंग का, लर्निंग जो है फ्रेंड्स, हम सब लर्न करते हैं, ठीक है। ऐसा तो नहीं है ना कि जब हम सिर्फ क्लास में होते हैं हम तभी लर्न करते हैं। देखिए लर्निंग जो है एक कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस है। कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस का मतलब ये आप जब तक जिएंगे, ठीक है, मरने तक आपका लर्निंग हमेशा चलता रहता है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि टेंथ ट्वेल्थ या फिर हम ग्रेजुएशन में है तभी हमारा लर्निंग हो रहा है, हम एक प्रॉपर क्लास में है तभी हमारा लर्निंग हो रहा है, नहीं, हम हमेशा सीखते हैं, ठीक है। अगर आपके अंदर सीखने की चाह है तो आप हमेशा सीखेंगे, आप छोटी-छोटी चीज़ों से सीख सकते हैं। तो लर्निंग एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है जो उम्र भर चलता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक डिफरेंस को समझिए, टीचिंग वर्सेस लर्निंग। देखिए टीचिंग होगा तो आपका लर्निंग होगा, नो डाउट, इसमें कोई संदेह नहीं है कि अगर टीचिंग हो रहा है तो वहाँ लर्निंग ज़रूर होगा। लेकिन फ्रेंड्स अगर लर्निंग हो रहा है वहाँ टीचिंग हो, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। लर्निंग अकेला हो सकता है लेकिन टीचिंग अकेली नहीं हो सकती। टीचिंग होगी तो लर्निंग ज़रूर होगी, लेकिन लर्निंग होगी टीचिंग हो ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। जैसा कि हमने देखा ये कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, उम्र भर चलता है, तो उम्र भर तो आपके साथ कोई टीचर रहने वाला नहीं है, है ना। तो इसीलिए लर्निंग उम्र भर चलती है और एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, ठीक है। अच्छा, फिर हमारा टीचिंग क्या होता है? जैसे कि मैं बताई, टीचिंग का मेन ऑब्जेक्टिव है, मेन लक्ष्य है इसका किसी भी व्यक्ति की क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करना। क्रिटिकल थिंकिंग का मतलब क्या होता है? वो किसी भी चीज़ के हर डायमेंशन को खोल पाए, ठीक है, उसका अच्छा क्या है, बुरा क्या है, या फिर इससे अलग और क्या डायमेंशन हो सकते हैं, ठीक है। तो एक क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करना टीचिंग का मेन ऑब्जेक्टिव है। इस वर्ड को आप बिल्कुल अच्छे से याद कर लें क्योंकि ये स्टेटमेंट में आपको ज़रूर मिलेगा जहाँ भी टीचिंग होगी। नहीं है इट मीन्स कि वो टीचिंग का सही ऑब्जेक्टिव नहीं बता पा रहा है, ठीक है। तो ये बहुत हेल्प करता है एलिमिनेशन में क्वेश्चन सॉल्व करते हुए, ठीक है। एक सातवीं मॉडलिटीज़ है काउंसलिंग। देखिए काउंसलिंग का मतलब क्या होता है? किसी व्यक्ति को सुनना, उसकी बातों को अच्छे से सुनना, उसके बाद उसे गाइड करना, या उस स्टूडेंट को, यहाँ पर हम स्टूडेंट की बात कर रहे हैं, मेनली टीचिंग की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो किसी भी स्टूडेंट को ध्यान से सुनना, उसके बाद उसे गाइड करना, एम्पावर करना, यही किसी भी स्टूडेंट की काउंसलिंग कहलाती है, ठीक है। सुनेंगे क्या हम? उस स्टूडेंट की प्रॉब्लम को सुनेंगे ना, तभी तो उसे काउंसलिंग की ज़रूरत है। तो इस स्टूडेंट की प्रॉब्लम क्या है उसको ध्यान से सुनना, उसके बाद उसे गाइड करना, एम्पावर करना, यही आपकी काउंसलिंग कहलाती है। ये सुनना वर्ड आप ज़रूर ध्यान रखना, उसके बाद गाइड करते हैं, ठीक है। तो आप इन सब के नोट्स बना सकते हैं, टू द पॉइंट नोट्स हैं। तो यहाँ पर हमारी ख़त्म होती है मॉडलिटीज़ ऑफ टीचिंग। तो हमने बहुत अच्छे से मॉडलिटीज़ ऑफ टीचिंग हमारा जो पहला टॉपिक था इसको Complete कर लिया है, ठीक है। एक टॉपिक आपका Complete हो चुका है, अभी हम दूसरे टॉपिक पर मूव करते हैं। तो दूसरा टॉपिक है आपका मॉडल्स ऑफ टीचिंग, ठीक है, मॉडल्स ऑफ टीचिंग। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर तीन मॉडल होते हैं टीचिंग के। पहला मॉडल होता है पैडागोजी मॉडल, ठीक है, दूसरा मॉडल होता है एंड्रागोजी मॉडल और तीसरा मॉडल होता है ह्यूटागोजी मॉडल, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझते हैं पैडागोजी मॉडल क्या होता है। ये टीचिंग के मॉडल हैं, तीन मॉडल होते हैं। सबसे पहला है आपका पैडागोजी मॉडल। पैडागोजी मॉडल जो है ये छोटे बच्चों के लिए होता है, ठीक है, छोटे बच्चों के लिए होता है। अब आप खुद ही समझ सकते हैं। देखिए, अगर छोटा बच्चा है, ठीक है, यहाँ पर टीचर है और स्टूडेंट है, ये बहुत छोटा बच्चा है जो स्टूडेंट है और टीचर है, तो तो ये जो छोटा बच्चा है ये अपने टीचर पर क्या है, डिपेंडेंट है। ये अभी अपना दिमाग खुद से चलाना नहीं जानता है, ठीक है, ये बिल्कुल पूरी तरह से अपने टीचर पर डिपेंडेंट है। तो जो पैडागोजी मॉडल है, क्योंकि ये छोटे बच्चों के लिए है, इसीलिए यहाँ पर जो लर्नर होता है वो अपने टीचर पर डिपेंडेंट होता है, निर्भर होता है। ट्रेनर लीड लर्निंग, यहाँ पर टीचर मेन रोल प्ले करता है पैडागोजी मॉडल में, ठीक है। Teacher determines what and how to learn, यहाँ पर सब कुछ टीचर ही करता है, टीचर डिटरमाइन करता है कि क्या और कैसे पढ़ना है। Learner take no responsibility for their learning, जो लर्नर होता है वो अपनी लर्निंग की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता है, क्योंकि टीचर यहाँ पर मेन रोल प्ले करता है। Motivation drives from external source, जो यहाँ पर स्टूडेंट है, छोटा बच्चा है, उसमें मोटिवेशन कहाँ से आता है, जो बाहर के सोर्स हैं, ठीक है, टीचर के द्वारा उसे मोटिवेट किया जाता है पढ़ने के लिए। तो अब आपको समझ आ गया होगा पैडागोजी मॉडल क्या होता है, ठीक है। पैडागोजी मॉडल छोटे बच्चों के लिए होता है। छोटा बच्चा जो ल-, छोटा बच्चा जो लर्नर है वो डिपेंडेंट होता है अपने टीचर पर। टीचर ही यहाँ पर सब कुछ डिटरमाइन करता है क्या और कैसे पढ़ाना है। जो लर्नर होता है, छोटा बच्चा होता है, वो अपनी लर्निंग की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता है, कोई उसकी जिम्मेदारी नहीं होती है। मोटिवेशन यहाँ पर एक्सटर्नल सोर्स बाहर से आता है, ठीक है। ये ट्रेनर लीड लर्निंग होती है, ट्रेनर यहाँ पर मेन रोल प्ले करता है, यानी कि टीचर। तो ये हो गया आपका पैडागोजी मॉडल। दूसरा है आपका, देखिए, दूसरा है आपका एंड्रागोजी मॉडल। एंड्रागोजी मॉडल जो है ये एक एडल्ट लर्निंग से है। यहाँ पर बच्चा जो था वो बड़ा हो चुका है, एडल्ट हो चुका है, ठीक है। अब आप समझ सकते हैं कि एंड्रागोजी मॉडल क्या कहेगा। देखिए यहाँ पर जो लर्निंग होती है वो सेल्फ डायरेक्टेड होती है एंड गोल ड्राइवन। एडल्ट यहाँ पर आप मान सकते हैं कि जो बच्चा है वो, वो एक ग्रेजुएशन में है, ठीक है। ग्रेजुएशन जब हम करते हैं तो वो ग्रेजुएशन में है, एंड्रागोजी मॉडल का जो एडल्ट बच्चा है। तो यहाँ पर जो लर्निंग होगी वो सेल्फ डायरेक्टेड होगी, ठीक है। यहाँ पर जो लर्नर होता है वो खुद से पढ़ना पसंद करता है। जैसे कि आपको पता है कि कॉलेज में लेक्चर होते हैं, टीचर आते हैं, लेक्चर देते हैं और चले जाते हैं, ठीक है। वो किसी को फोर्स नहीं करते पढ़ने के लिए, जिसका पढ़ने का मन है वो पढ़े वरना ना पढ़े। तो कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट होता है वहाँ पर वो अपने आप से ही पढ़ेगा ना, सेल्फ डायरेक्टेड उसकी लर्निंग होगी, ठीक है। अगर उसकी लाइफ में कोई गोल है तो वो उसके लिए पढ़ेगा। तो एंड्रागोजी मॉडल में क्या होता है, सेल्फ डायरेक्टेड लर्निंग हो, होती है।
ठीक है। द लर्नर्स आर इंडिपेंडेंट, यहाँ पर लर्नर जो होता है वो इंडिपेंडेंट हो जाता है। एंड प्रॉब्लम सॉल्वर, और वो अपनी प्रॉब्लम्स को खुद सॉल्व करता है, ठीक है, क्योंकि वो एक एडल्ट हो जाता है, बड़ा हो जाता है। मोटिवेशन इज़ इंट्रिंसिक, मोटिवेशन जो है यहाँ पर अंदर से आता है, हमें अपनी लाइफ में कुछ करना है, आगे बढ़ना है, ठीक है, तो यहाँ पर जो मोटिवेशन है वो अंदर से आता है। Learner seek guidance for the direction of their learning. हाँ देखिए, जब हम ग्रेजुएशन में होते हैं तो हमें एक गाइडेंस की तो ज़रूरत पड़ती है, राइट, हमें अपने टीचर के गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है, हमें क्या और कैसे करना है, लेकिन हम पढ़ते खुद से हैं, सेल्फ डायरेक्टेड होती है हमारी लर्निंग। लेकिन लर्नर सीक गाइडेंस, लर्नर को गाइडेंस की ज़रूरत होती है for the direction of their learning, कि हम किस दिशा में अपनी लर्निंग को आगे बढ़ाएँ, कैसे पढ़ें, ठीक है। तो एंड्रागोजी मॉडल आपका एडल्ट लर्निंग से है। थर्ड है आपका ह्यूटागोजी मॉडल। देखिए ह्यूटागोजी मॉडल जो है इसमें सेल्फ डिटरमाइंड लर्निंग होती है, यहाँ पर हम बिल्कुल स्वतंत्र हो चुके हैं, ठीक है। जैसे कि आपका अगर ग्रेजुएशन हो चुका है, मास्टर्स हो चुका है और अभी आप घर पर बैठकर खुद से पढ़ रहे हैं, तो वो कई आपकी एक सेल्फ डिटरमाइंड लर्निंग है, तो आप इस ह्यूटागोजी मॉडल में आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर जो लर्नर होता है वो जानता है अपना डेस्टिनेशन को, हमारा लक्ष्य क्या है, हमारी मंजिल क्या है, और यहाँ पर प्रॉब्लम फाइंडर्स हो जाता है, प्रॉब्लम को वो फाइंड भी कर पाता है अपनी लाइफ की और उनको सॉल्व भी कर पाता है ह्यूटागोजी मॉडल में, ठीक है। तो ये सेल्फ डिटरमाइंड लर्निंग होती है। Learners accept full responsibility for their learning, ठीक है। ह्यूटागोजी मॉडल में जो लर्नर होता है वो अपनी लर्निंग की फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, ठीक है, आप एक्सेप्ट करता है full responsibility for their learning. जैसे कि अभी आ, आप सब हो, ठीक है, अपनी लाइफ का कोई गोल है आपकी लाइफ का, तो आपने फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी ली हुई है ना अपनी लर्निंग की, ठीक है, तो आप ह्यूटागोजी मॉडल में आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा तीन मॉडल टीचिंग के। सबसे पहले हमने कौन सा देखा, हम इसके द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। देखिए तो हमने तीन मॉडल देखे। सबसे पहले हमने पैडागोजी मॉडल देखा लेवल वन, जो अभी आपको ये चार्ट भी ये आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है, ये जो बनाई हूँ। तो सबसे पहले पैडागोजी मॉडल हम देखें लेवल वन, ठीक है। तो पैडागोजी मॉडल में क्या होता है, लेस लर्नर मैच्योरिटी, जो लर्नर होता है उसकी मैच्योरिटी यहाँ पर बहुत कम होती है क्योंकि ये छोटे बच्चों के लिए होता है, ठीक है। मोर इंस्ट्रक्टर कंट्रोल, तो टीचर का यहाँ पर ज़्यादा कंट्रोल होता है पैडागोजी मॉडल में। देखिए तो यहाँ पर टीचर का ज़्यादा कंट्रोल होता है। लेवल टू ये आपके आ गया एंड्रागोजी मॉडल जो कि एडल्ट लर्निंग से रिलेटेड है। लेवल थ्री फिर आपका ह्यूटागोजी मॉडल आया। ह्यूटागोजी मॉडल में क्या था, यहाँ पर मोर लर्नर मैच्योरिटी, यहाँ पर जो लर्नर है वो मैच्योर हो चुका है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। और लेस इंस्ट्रक्टर कंट्रोल, यहाँ पर टीचर का कंट्रोल बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है, कम हो जाता है। तो ये हमने टीचिंग के तीन मॉडल्स देखे। हमारा दूसरा टॉपिक भी कंप्लीट हो जाता है, मॉडल्स ऑफ टीचिंग। यहाँ पर हमने तीन मॉडल देखे, pedagogy model, andragogy model, heutagogy model, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आप समझिए, जो टीचिंग होती है फ्रेंड्स वो नेचर में ट्रेडिक होती है। ट्रेडिक का मतलब होता है त्रिआयामी, ठीक है। देखिए टीचिंग जो होती है वो ट्रेडिक होती है, नेचर में त्रिआयामी होती है। त्रिआयामी का मतलब क्या है, एक तरफ एक कोने में टीचर होता है, दूसरा स्टूडेंट होता है और तीसरा कौन है, सब्जेक्ट मैटर। टीचर जो स्टूडेंट को सब्जेक्ट पढ़ाएगा उसका जो मटेरियल होगा, ठीक है। तो ट्रेडिक का मतलब, त्रिआयामी का मतलब समझ गए, एक तरफ टीचर होगा, दूसरी तरफ स्टूडेंट होगा और तीसरी तरफ सब्जेक्ट मैटर होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए अभी हमारा तीसरा टॉपिक है मेथड्स ऑफ टीचिंग। टीचिंग के क्या मेथड होता है, तो यहाँ पर दो मेथड्स हम देखेंगे टीचिंग के। पहला है टीचर सेंटर्ड मेथड, जो कि बहुत पहले से चला आ रहा है, हम सबने भी इसी में पढ़ाई की है टीचर सेंटर्ड मेथड में, ठीक है। तो teacher centred centred method sorry, दूसरा है लर्नर सेंटर्ड मेथड, ठीक है, लर्नर सेंटर्ड मेथड। तो समझते हैं कि टीचर सेंटर्ड मेथड क्या होता है। देखिए टीचर सेंटर्ड मेथड में जब टीचिंग होती है तो यहाँ पर जो फोकस होता है वो पूरा टीचर पर होता है। इसका फोकस कहाँ होता है, टीचर पर होता है। टीचर ही अपनी पूरी क्लास को कंट्रोल करता है, टीचर ही डिटरमाइन करता है क्या और क्या सब होना है, ठीक है। स्टूडेंट यहाँ पर बस बेंच पर ऐसे बैठा रहता है शांति से, ठीक है, मुंह बंद किए हुए, बोलने की भी परमिशन नहीं होती है। और यहाँ टीचर जो है, टीचर ही सब कुछ कर रहा होता है। तो यहाँ पर सेंटर में कौन है, फोकस में कौन है, दिस इज़ टीचर. टीचर यहाँ पर फोकस में है। देखिए टीचर सेंटर्ड मेथड में focus on the teacher, teacher पर फोकस होता है। स्टूडेंट्स वर्क अलोन, इस चीज़ को आप समझिए। टीचर सेंटर्ड मेथड में जो स्टूडेंट्स हैं, सपोज कीजिए ये स्टूडेंट्स हैं ना, तो स्टूडेंट्स अकेले अकेले काम करते हैं, ठीक है। आपको पता ही होगा जब हम सब भी पढ़ते थे तो हमें टीचर सॉरी इस क्लास में किसी दूसरे स्टूडेंट से बात करने की परमिशन बिल्कुल नहीं होती थी, ठीक है। तो बिल्कुल चुपचाप हमें काम करने के लिए बोला जाता था। इट मीन्स कि स्टूडेंट्स जो है यहाँ अकेले काम करते हैं, ठीक है। जबकि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वहाँ पर ऐसा नहीं होता। वहाँ पर जो है आप देखेंगे कि एक टेबल होती है, उसके साइड चारों तरफ बच्चे ऐसे बैठ जाते हैं, उनको कोई प्रोजेक्ट दिया जाता है, टास्क दिया जाता है, वो आपस में बात कर कर, आपस में कोलैबोरेट कर कर, एक दूसरे से कम्युनिकेट कर कर उस चीज़ को पूरा करते हैं। तो काफ़ी शोर होता है, लेकिन जो शोर होता है वो प्रोडक्टिव शोर होता है, ऐसा शोर नहीं होता है, ठीक है। तभी उनकी कम्युनिकेशन स्किल जो है काफ़ी अच्छी हो जाती है और हमारे अंदर कहीं ना कहीं जो कम्युनिकेशन स्किल है या फिर दूसरों के साथ मिलकर काम करने की एक भावना है वो कम रह जाती है, क्योंकि हमारी जो टीचिंग है, हमारा जो पढ़ा, पढ़ाने का तरीका है वो टीचर सेंटर्ड मेथड है, जहाँ पर बच्चे को चुप रखा जाता है, ठीक है। बच्चे का बोलने का मन करता है लेकिन उसको बोलने नहीं दिया जाता, इसीलिए यहाँ पर सबको अकेले अकेले काम करने के लिए बोला जाता है। तो इस मेथड में स्टूडेंट्स जो है अकेले काम करता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, कोलैबोरेशन इज़ डिस्करेज्ड। कोलैबोरेशन का मतलब होता है साथ मिलकर काम करना, ठीक है। तो वो डिस्करेज्ड होता है, हतोत्साहित हो जाता है सबके साथ काम मिलकर काम करना, ठीक है। Teacher centered method does not allow students to express themselves, ask questions. जो टीचर सेंटर्ड मेथड होता है वो स्टूडेंट्स को खुद को एक्सप्रेस करने के लिए एलो नहीं करता है। शांत बैठाते हैं ना हम, आज भी यही हम देखते हैं कि स्कूल में बिल्कुल शांत बैठाया जाता है, बच्चा खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाता है, क्वेश्चंस नहीं पूछ पाता है, ठीक है। तो टीचर सेंटर्ड मेथड के एग्जाम्पल्स क्या हो सकते हैं? पहला एग्जाम्पल है लेक्चर मेथड। आई होप ये तो आप सबने इसको किया होगा। लेक्चर मेथड में क्या होता है, एक टीचर आती है, बच्चे बैठे होते हैं, वो लेक्चर देती है या देता है, चला जाता है वापस, ठीक है। तो लेक्चर मेथड किसका एग्जाम्पल है ये आप याद रखेंगे। लेक्चर मेथड जो है ये टीचर सेंटर्ड मेथड का एग्जाम्पल है, ठीक है, क्योंकि टीचर यहाँ पर सेंटर में है। कोई प्रेजेंटेशन हो गई, प्रेजेंटेशन भी टीचर सेंटर्ड मेथड में आता है। टीम टीचिंग हो गई। तो ये तीन एग्जाम्पल्स आप याद रखेंगे, ठीक है। तो ये तीनों एग्जाम्पल किसके हैं, टीचर सेंटर्ड मेथड के एग्जाम्पल हैं। देखिए दूसरा है हमारा लर्नर सेंटर्ड मेथड। तो shift the focus of activity from the teacher to the learners. तो यहाँ पर फोकस में कौन होगा, लर्नर होंगे फोकस में, लर्नर सेंटर्ड मेथड में, ठीक है। सेंटर में अभी लर्नर स्टूडेंट्स आ चुके हैं। और इसके एग्जाम्पल क्या होंगे लर्नर सेंटर्ड मेथड में, एक्टिव लर्निंग। एक्टिव लर्निंग कहाँ होगी, एक्टिव लर्निंग तभी होगी ना जब बच्चा सोचेगा, बात करेगा, प्रोडक्टिव काम करेगा, ठीक है, टीम में काम करेगा, एक दूसरे एक दूसरे के साथ मिलकर काम करेंगे, वो हो गया एक्टिव लर्निंग। कोऑपरेटिव लर्निंग भी क्या है, कोऑपरेटिव लर्निंग का मतलब ये है कि सबके साथ काम करना। तो लर्नर सेंटर्ड मेथड के ये एग्जाम्पल हैं, active learning, cooperative learning. Cooperative learning किसका एग्जाम्पल है, लर्नर सेंटर्ड मेथड का एग्जाम्पल है, आप याद रखेंगे। तीसरा इंडक्टिव टीचिंग एंड लर्निंग, इसका मतलब अभी हम स-, अभी हम समझते हैं कि इंडक्टिव टीचिंग और लर्निंग क्या होता है, ठीक है। तो इंडक्टिव टीचिंग एंड लर्निंग भी लर्नर सेंटर्ड मेथड का एग्जाम्पल है, इतनी बात आप याद रखेंगे। तो चलिए समझते हैं कि इंडक्टिव टीचिंग एंड लर्निंग क्या होती है। देखिए इंडक्टिव टीचिंग में क्या होता है फ्रेंड्स, सबसे पहले स्टूडेंट्स के सामने एक प्रॉब्लम होती है, ठीक है, एक चैलेंज होता है, फिर उसको सॉल्व करने के लिए स्टूडेंट अपना दिमाग चलाता है, ठीक है, वही होती है आपकी इंडक्टिव टीचिंग एंड लर्निंग। देखिए in which students are first प्रेजेंटेड विद चैलेंजेस, सबसे पहले उसके सामने कोई चैलेंज होता है, ठीक है। इंडक्टिव मेथड में सबसे पहले स्टूडेंट के सामने क्या होता है, कोई चैलेंज होता है, कोई प्रॉब्लम होती है, देन वो उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए अपना दिमाग चलाता है, काम करता है, ठीक है। तो इंडक्टिव मेथड्स इंक्लूड, तो इंडक्टिव मेथड्स में क्या सब इंक्लूड होता है, देखिए inquiry based learning, inquiry based learning किस में आएगी, इंडक्टिव टीचिंग में आएगी। केस बेस्ड इंस्ट्रक्शंस, कोई केस है, ठीक है, केस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम्स है, फिर स्टूडेंट्स उसको सॉल्यूशन निकालेगा, तो इस तरीके से उसकी क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होती है स्टूडेंट की, ठीक है। Problem based learning, problem based learning किसका एग्जाम्पल होगा, इंडक्टिव टीचिंग का एग्जाम्पल होगा। Project based learning, discovery learning, हमें डिस्कवर करना है स्टूडेंट को, ठीक है। तो ये सारी जो है आपकी इंडक्टिव टीचिंग और लर्निंग के एग्जाम्पल हैं। कहीं भी इस तरीके के वर्ड हों, inquiry based learning, case based, problem based learning, project based discovery learning, ये सब आप समझ जाना कि ये इंडक्टिव टीचिंग और लर्निंग की बात कर रहे हैं। और इंडक्टिव टीचिंग में क्या होता है, सबसे पहले हमारे सामने कोई क्वेश्चन होता है, कोई प्रॉब्लम होता है, कोई चैलेंज होती है, देन स्टूडेंट उसका जो है सोल्यूशन निकालने का प्रयास करता है, ठीक है, उसका सोल्यूशन फाइंड करता है, तो यही आपकी इंडक्टिव टीचिंग होती है, ठीक है। तो ये जो मेथड्स हैं सारे, जो मेथड्स अभी हमने देखे, project based, problem based learning, ये सारे जो हैं ये लर्नर सेंटर्ड मेथड हैं, ठीक है। लर्नर सेंटर्ड मेथड के एग्जाम्पल्स हैं, तो आप इनको याद रखेंगे। लर्नर सेंटर्ड मेथड में कौन फोकस में हो जाता है, स्टूडेंट फोकस में होता है, ठीक है। टीचर का काम बहुत ही कम हो जाता है यहाँ पर, उसको एक मतलब गाइडेंस देना, ठीक है, तो ये यहाँ पर काम हो जाता है टीचर का। फोकस में कौन होता है, स्टूडेंट होता है, लर्नर होता है। तो ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ, कौन सा, मेथड्स ऑफ टीचिंग। तो हमने यहाँ पर दो मेथड्स देखे जो कि बहुत पहले से चला आ रहा है और हमारी कंट्री में तो अभी भी यही फॉलो होता है अधिकतर, टीचर सेंटर्ड मेथड, ठीक है। तो दो मेथड देखे, एक टीचर सेंटर्ड मेथड जहाँ पर टीचर केंद्र में था, टीचर फोकस में है, दूसरा लर्नर सेंटर्ड मेथड जहाँ पर स्टूडेंट सेंटर में होता है, ठीक है। देखिए तो ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो जाता है। अभी हम दूसरा टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए हमारा नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स ब्लूम्स टैक्सोनॉमी। तो Bloom taxonomy domains of learning, taxonomy का मतलब होता है वर्गीकरण। तो जो ब्लूम हुए, ब्लूम थे, ठीक है, ये तो ब्लूम ने वर्गीकरण किया था किस चीज़ का, डोमेन्स ऑफ लर्निंग, लर्निंग का। तो ब्लूम ने तीन डोमेन बताए थे लर्निंग के। यहाँ से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं, आप इसको ध्यान से समझना, ठीक है। तो ब्लूम ने लर्निंग के जो हैं डोमेन्स बताए थे। देखिए learning can generally be categorised into three domains. तो ब्लूम ने लर्निंग को तीन कैटेगरी में, तीन डोमेन्स में क्या किया है, उसका वर्गीकरण किया है। टैक्सोनॉमी का मतलब क्या होता है, वर्गीकरण करना, ठीक है। तो ब्लूम्स ने तीन डोमेन बताए हैं लर्निंग के, जिनमें सबसे पहला डोमेन है कॉग्निटिव डोमेन, कॉग्निटिव डोमेन, ठीक है।
देखिए तीन डोमेन है, सबसे पहला कॉग्निटिव डोमेन, दूसरा है अफेक्टिव डोमेन, तीसरा है साइकोमोटर डोमेन। तो आप समझना जो कॉग्निटिव डोमेन है वो आपका बुद्धि से रिलेटेड है। यहाँ पर जो काम होगा कॉग्निटिव डोमेन में वो बुद्धि से रिलेटेड है, यानी कि बुद्धि से काम होगा, ठीक है। जो अफेक्टिव डोमेन है ये आपका मन से रिलेटेड है, ठीक है। जो साइकोमोटर डोमेन है, साइकोमोटर डोमेन जो है ये आपका शरीर से रिलेटेड है। ये कीवर्ड्स आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, ये शरीर से रिलेटेड है। तो कॉग्निटिव डोमेन में क्या होता है, थिंकिंग डोमेन, ये बुद्धि से रिलेटेड है, तो यहाँ पर सोचने विचारने का काम ज़्यादा होगा, ठीक है। और deals with how we acquire, process and use knowledge. तो कॉग्निटिव डोमेन किस चीज़ को डील करता है कि हम कैसे नॉलेज को प्राप्त करें, ठीक है, कैसे उसको प्रोसेस करें, उसको यूज़ करें अपनी नॉलेज को, क्योंकि ये बुद्धि से रिलेटेड है, ठीक है। तो जितना भी बुद्धि से रिलेटेड काम है वो आपका कॉग्निटिव डोमेन में आएगा। दूसरा है अफेक्टिव डोमेन। अफेक्टिव डोमेन आपका मन से रिलेटेड होता है, ये फीलिंग डोमेन है, आपकी जो फीलिंग्स होती हैं मन से रिलेटेड होती है ना, तो वो अफेक्टिव डोमेन में आती हैं। तो affective domain deals with our attitudes, values and emotions. Affective domain किससे डील करता है? हमारे इमोशंस से, हमारी वैल्यूज़ से डील करता है, क्योंकि इमोशंस, वैल्यूज़, एटीट्यूड्स ये सब हमारे मन से रिलेटेड होते हैं ना, हमारी फीलिंग से रिलेटेड होते हैं, तो अफेक्टिव डोमेन ये है। थर्ड है आपका साइकोमोटर डोमेन। साइकोमोटर डोमेन जो है डूइंग डोमेन, ये कुछ करने से रिलेटेड है। हम करते किससे हैं? अपनी बॉडी से, अपने शरीर से करते हैं ना। तो psychomotor domain deals with manual और फिजिकल स्किल्स। हमारा जो शरीर है, हमारी जो फिजिकल स्किल्स हैं, साइकोमोटर डोमेन आपका उनसे रिलेटेड होता है। तो ये आपकी ब्लूम्स की टैक्सोनॉमी है, डोमेन्स ऑफ लर्निंग है, तीन डोमेन्स हैं। यहाँ पर आपको याद क्या रखना है, देखिए ये चार्ट आपको याद रखना होगा, क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं। तो ये तीन डोमेन है जो ब्लूम्स का, ब्लूम्स ने बताए हैं, ठीक है। तो कॉग्निटिव डोमेन, इस चीज़ को आप समझेंगे। कॉग्निटिव डोमेन में सबसे पहला क्या होता है, ये हमारा बुद्धि से रिलेटेड है ना, तो इसके क्या स्टेप्स होते हैं, ये स्टेप्स आपको याद रखने हैं इन तीनों के ही, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है, यहाँ से आता ही है, ये लास्ट का स्टेप आपसे पूछ लेगा, पहला पूछ लेगा, ये इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने के लिए पूछ लेंगे, ठीक है। काफ़ी क्वेश्चंस आए हुए हैं। देखिए कॉग्निटिव डोमेन ही हमारा बुद्धि से रिलेटेड है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम किसी नॉलेज को प्राप्त करते हैं। नॉलेज को प्राप्त करने के बाद हम उसको कॉम्प्रीहेंशन, उसको जो है विस्तार करके उसको समझते हैं, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेशन, एप्लीकेशन उस नॉलेज का हम कहीं यूज़ करते हैं। एनालिसिस, उस नॉलेज को हम एनालिसिस करते हैं। देखिए एनालिसिस देन सिंथेसिस, एनालिसिस का मतलब होता है उसको टुकड़ों टुकड़ों, छोटे छोटे उसमें समझना, उसके हर डायमेंशन को समझना। देन सिंथेसिस का मतलब होता है उसको एक पूरा, ये पूरा होल कर देना, ठीक है, उस छोटे छोटे मतलब उन सबको मिलाकर डायमेंशंस को पूरा एक होल वे में देखना, ठीक है।
Then evaluation, evaluation का मतलब होता है आ, किसी चीज़ को इवेल्युएट करना, ठीक है, उसको देखना कि अच्छा बुरा कैसा है वो चीज़, उसको इवेल्युएट करना, ठीक है। तो जो कॉग्निटिव डोमेन्स हैं उसके स्टेप्स क्या हैं, सबसे पहला है आपका knowledge, then comprehension, then application, analysis, synthesis, evaluation. तो ये स्टेप्स आप याद रखेंगे, ये कॉग्निटिव डोमेन से रिलेटेड स्टेप्स हैं, ठीक है। ऐसे ही आपको साइकोमोटर डोमेन, साइकोमोटर डोमेन आपका शरीर से रिलेटेड होता है और इसमें क्या स्टेप्स होते हैं, सबसे पहले इमिटेशन। देखिए शरीर के स्तर पर हम सबसे पहले क्या करते हैं, बुद्धि के स्तर पर तो सबसे पहले हम नॉलेज गेन करते हैं, देन उसको आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, इन स्टेप्स में। देन साइकोमोटर डोमेन में सबसे पहले हम क्या करते हैं, इमिटेशन। इमिटेशन का मतलब होता है किसी की नकल करना, ठीक है। तो बॉडी के लेवल पर हम किसी की नकल करते हैं। सपोज कीजिए हमें डांस सीखना है तो हम डांस सीखेंगे तो क्या करेंगे, सबसे पहले किसी की नकल करेंगे, इमिटेशन करेंगे अपने बॉडी लेवल पर। देन मैनिपुलेशन, फिर उसमें हम कुछ हेर बदल करेंगे उस डांस के स्टेप्स में, ठीक है। देन प्रीसीजन, उसको और शार्प करेंगे। देन आर्टिकुलेशन, और उसको मतलब सीखेंगे, ठीक है। देन नेचुरलाइजेशन, और एक टाइम ऐसा आएगा कि वो आपकी बॉडी की हैबिट में आ जाएगा, ठीक है, वो नेचुरलाइज हो जाएगा आपकी बॉडी में, ठीक है। तो ये साइकोमोटर डोमेन के स्टेप्स हैं, आप इनको याद रखेंगे। सबसे पहले इमिटेशन, किसी की नकल करना, देन मैनिपुलेशन, प्रीसिजन, आर्टिकुलेशन और नेचुरलाइजेशन, ठीक है। तीसरा है आपका अफेक्टिव डोमेन। अफेक्टिव डोमेन आपका मन से रिलेटेड होता है। तो मन के स्तर पर हम सबसे पहले किसी चीज़ को रिसीव करते हैं, रिसीविंग, देन उस पर रिस्पॉन्ड करते हैं ना हम, रिस्पॉन्डिंग, देन उसको वैल्यूइंग करते हैं, उसको वैल्यू बताते हैं अच्छा बुरा जो भी है, देन उसको ऑर्गेनाइज करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन, देन कैरेक्टराइजेशन, और फिर वो आपके कैरेक्टर में आ जाता है वो चीज़, ठीक है। तो अफेक्टिव डोमेन्स के क्या स्टेप हैं, सबसे पहले receiving, responding, valuing, organisation, then characterisation, ठीक है। तो ये तीन डोमेन्स थे ब्लूम के, लर्निंग ऑफ डोमेन्स, तीन डोमेन बताए हैं ब्लूम ने, कॉग्निटिव डोमेन, साइकोमोटर डोमेन और अफेक्टिव डोमेन, और ये इनके स्टेप्स थे जो आपको याद रखना है। क्वेश्चंस यहीं से आते हैं। तो यहाँ पर आपका ये जो ब्लूम का टैक्सोनॉमी है ना, डोमेन ऑफ लर्निंग है, ये टॉपिक आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। देखिए ये टॉपिक आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है और अभी हम नेक्स्ट टॉपिक पर मूव करेंगे। तो आप देख ही रहे होंगे फ्रेंड्स कि कंटेंट आपके लिए बहुत अच्छा है। यहाँ पर ये सारे जो कितने सारे टॉपिक्स हम अभी तक कवर कर चुके हैं फ्रेंड्स, इन सब टॉपिक्स की ना अलग-अलग क्लास भी हो सकती थी, ठीक है, और जो बहुत से टीचर्स करते भी हैं, लेकिन अभी हमारे पास टाइम बहुत कम है। मैं चाहती हूँ आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट प्रोवाइड करा पाऊँ और वो भी बिल्कुल टू द पॉइंट आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड, ठीक है। इसीलिए अगर आप हमें सपोर्ट करेंगे ना तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि जो और भी यूनिट्स हैं उनको भी इसी तरीके से कंप्लीट करें। तो चलिए अभी काफ़ी सारे टॉपिक्स और बचे हैं हमारे Teaching Aptitude में, उनको कंप्लीट करते हैं, ठीक है। देखिए तो अभी हम जो टीचिंग से एप्टीट्यूड से रिलेटेड आपकी थ्योरी है ना, उनको समझेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मेनली हमें तीन चार प्रकार की थ्योरीज को समझना होगा। देखिए देखिए सिंपली आप समझिए कि जो तीन चार प्रकार की थ्योरी हमें Teaching Aptitude में अभी पढ़ने वाले हैं हम, ठीक है, उनको हम कैसे उनका वर्गीकरण कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले आपको समझनी होगी कॉग्निटिविस्ट थ्योरी। कॉग्निटिविस्ट थ्योरीज, कॉग्निटिविस्ट का मतलब बुद्धि से रिलेटेड होता है, इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो कॉग्निटिविस्ट थ्योरी की बुद्धि का विकास कैसे होता है, इससे रिलेटेड हमारी काफ़ी सारी थ्योरी हैं कॉग्निटिविस्ट थ्योरी में। दूसरी है आपकी सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी कि समाज से मिलजुल कर इंसान कैसे ज्ञान प्राप्त करता है, तो इससे रिलेटेड थ्योरी है आपकी Teaching Aptitude की, ठीक है। तीसरी है आपकी बिहेवियरिज्म थ्योरीज कि आपके बिहेवियर पर काम करके कैसे चीज़ों को बदला जाता है, ठीक है, तो बिहेवियरिज्म से रिलेटेड थ्योरी है। फिर चौथा प्रकार है कॉग्निटिविज्म प्लस बिहेवियरिज्म, इन दोनों को मिलाकर कुछ थ्योरी है जिसमें बुद्धि और बिहेवियर दोनों पर मतलब काम किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी थ्योरी हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कॉग्निटिविज्म से रिलेटेड थ्योरी, जितनी भी कॉग्निटिविस्ट थ्योरीज हैं उनको हम देखते हैं। देखिए देखिए तो कॉग्निटिविस्ट थ्योरीज हम सबसे पहले पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो सबसे पहले हेडिंग आप लिख लीजिए कॉग्निटिविस्ट थ्योरी। कॉग्निटिविस्ट थ्योरीज कौन सी होती हैं? जो बुद्धि के डेवलपमेंट से रिलेटेड होती है, बुद्धि से रिलेटेड होती हैं। तो इसमें सबसे पहली थ्योरी है आपकी जीन पियाजे की स्टेज ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट, ठीक है। सबसे पहली थ्योरी है जीन पियाजे की stage of cognitive development. Cognitive word बुद्धि से रिलेटेड है, तो बुद्धि का विकास कैसे किन किन चरणों में होता है, यहाँ पर जीन पियाजे ने हमें यही समझाया है, ठीक है। तो जीन पियाजे who recorded the intellectual development and abilities of infants, children and teens. देखिए जीन पियाजे ने यहाँ पर एक छोटा सा जो बच्चा होता है लगभग दो साल का, ठीक है, फिर वो एक बड़ा बच्चा बनता है छः से सात साल का चिल्ड्रन, देन टीन, वो एक युवा बन जाता है। तो उसका जो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट है, उसकी जो बुद्धि का विकास है, उसकी जो एबिलिटीज़ को डेवलपमेंट हो रहा है, वो कैसे कैसे होता है, किस एज में होता है, तो जीन पियाजे ने हमें यही समझाने का प्रयास किया है। तो जीन पियाजे four stage of development, Jean पियाजे ने जो बुद्धि का हमारा विकास है उसकी फोर स्टेज बताई हैं, ठीक है। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान से समझना। सबसे पहली स्टेज है हमारी, देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से, यहाँ पर स्टेज है, चार स्टेज हैं, ठीक है। फिर एज उनसे कौन सी एज किस स्टेज में आएगी ये आप ध्यान रखेंगे। देन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टेज, उस हर स्टेज की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्या विशेषताएं हैं, ये हम समझेंगे। तो सबसे पहली जो स्टेज है वो है sensory motor, sensory motor stage. तो सबसे पहले जो एक बच्चा होता है वो कौन सी स्टेज में होता है? सेंसरी मोटर स्टेज नाम दिया है जीन पियाजे ने। तो सेंसरी मोटर, देखिए मोटर कहीं ना कहीं जो हमारा शरीर है ना, हम जो शरीर की गतिविधि करते हैं, हाथ पैर हिलाते हैं, तो ये जो मोटर वर्ड है ये उसी को संबोधित करता है, ठीक है। देखिए तो सेंसरी मोटर में एक दो साल का बच्चा होता है, सेंसरी मोटर में दो साल का बच्चा होता है और दो साल के बच्चे की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी, देखिए the child learns by doing, looking, touching, sucking. तो जो दो साल का बच्चा होगा वो कैसे सीखेगा, उसकी बुद्धि का डेवलपमेंट कैसे होगा, ठीक है। तो देखिए जो वो छोटा बच्चा है ना, वो चीज़ों को कर कर के सीखता है। कैसे? चीज़ों को देखता है, टच करता है, है ना। कुछ भी चीज़ अगर छोटे बच्चे के हाथ में आती है तो उसको मुंह में डाल देता है, ठीक है, सकिंग करता है उसको। तो वो कहीं ना कहीं लर्न कर रहा है इन सब चीज़ों से, देख कर, टच कर कर, सकिंग करके, ठीक है। तो दो साल का बच्चा ऐसे सीखता है। देखिए primitive understanding of cause and effect relationship, एक दो साल का जो बच्चा है वो सीखना आरंभ करता है, कोज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को सीखता है। उसे नहीं पता होता कि अगर ऐसा करेंगे तो क्या हो सकता है, ठीक है, क्योंकि वो बहुत छोटा है। तो आप देखते भी होंगे तभी तो वो बच्चा कभी-कभी बेड से नीचे गिर जाता है, उसे नहीं पता है, वो आगे बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, फिर वो बेड से नीचे गिर जाता है। क्यों? क्योंकि उसको कॉज एंड इफेक्ट का जो रिलेशनशिप है वो उसको नहीं पता होता। उसको नहीं पता कि मैं नीचे गिरूंगा तो मुझे चोट लग जाएगी, मैं ऐसा करूंगा तो ऐसा हो जाएगा। वो सांप को भी पकड़ लेता है अगर उसके सामने आ जाए, ठीक है। वो क्यों करता है ऐसा? क्योंकि उसे कॉज और इफेक्ट की कारण और प्रभाव, कॉज एंड इफेक्ट का जो रिलेशनशिप है वो उसको नहीं पता होता है, ठीक है। तो जीन पियाजे ने इस स्टेज को नाम दिया है सेंसरी मोटर स्टेज, जिसमें दो साल का बच्चा होता है, वो चीज़ों को देखकर, टच कर कर, गलती कर करके सीखता है। तो यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट सॉरी, तो यहाँ पर जो सेंसरी मोटर है इसका गोल क्या होता है, इस स्टेज का लक्ष्य क्या होता है, ऑब्जेक्ट परमिनेंस। ये वर्ड आप याद रखेंगे। सेंसरी मोटर जो स्टेज है इसका गोल क्या होता है, ऑब्जेक्ट परमिनेंस। ऑब्जेक्ट परमिनेंस का मतलब क्या है, वो वस्तुओं को देखता है, उसने तो पहले कभी नहीं देखी होती ना, एक दो साल का बच्चा वो चीज़ों को देखता है, टच करता है, ऑब्जेक्ट्स को वो देखता है, ठीक है, पता करता है कि आखिर है क्या। तो ये हो गई पहली स्टेज। दूसरी स्टेज है friends pre operational stage. Pre operational stage में जो है एक दो से सात साल तक का बच्चा आता है। ये एज आप याद रखना, एज पूछी जाती हैं कौन सी स्टेज में किस एज का बच्चा आता है, ठीक है।
तो प्री ऑपरेशनल स्टेज में दो से सात साल तक का बच्चा आता है। तो जो एक सात साल तक का बच्चा होता है उसका इस स्टेज का जो सबसे बड़ा गुण है वो है ईगोसेंट्रिसिज्म और इंट्यूसिव। ये वर्ड आप याद रखेंगे। ईगोसेंट्रिसिज्म का क्या मतलब है? तो एक सात साल तक का जो बच्चा होता है, यहाँ पर ईगोसेंट्रिसिज्म का मतलब एक पॉजिटिव से है, ठीक है। ईगो यहाँ पर कोई नेगेटिव नहीं है। तो एक जो बच्चा होता है वो सिर्फ अपने बारे में बात करना पसंद करता है, ठीक है। तो हम किसी बच्चे से बात करते हैं तो हम उससे उसके साथ कोई प्रॉब्लम्स का डिस्कशन नहीं करते हैं या बहुत लंबा चौड़ा कोई टॉपिक डिस्कस नहीं करते हैं। हम एक सात साल के बच्चे से जब बात करते हैं हम उससे पूछते हैं उसके कपड़ों के बारे में, ये कपड़े आपका कौन लाया बेटा, है ना, ये आपका शूज़ कौन लाया, ये बहुत अच्छे हैं। तो वो बच्चा इंटरेस्टेड होता है इन सब चीज़ों में बात करने के लिए। क्यों? क्योंकि उसके अंदर एक ईगोसेंट्रिसिज्म होता है। उस बच्चे को और कुछ समझ ही नहीं आता, एक सात साल के बच्चे को उसे सिर्फ अपने बारे में समझ आता है, ठीक है। तो जो ईगोसेंट्रिसिज्म की कैरेक्टरिस्टिक्स है ये कौन सी स्टेज की विशेषता है? प्री ऑपरेशनल की ये कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। तो इस स्टेज में और क्या होता है? Development of language, memory, imagination. उस छोटे से बच्चे की जो लैंग्वेज है, मेमोरी है, इमेजिनेशन है, इन सब का डेवलपमेंट इस सेकंड स्टेज में होता है, ठीक है। इसका लक्ष्य क्या होता है, इसका गोल क्या होता है? सिंबॉलिक थॉट। वो चीज़ों को देखकर सोचना आरंभ करता है एक छोटा बच्चा सात साल का। तो इसका जो गोल होता है वो सिंबॉलिक थॉट होता है। तीसरी स्टेज है कॉन्क्रीट ऑपरेशंस। कॉन्क्रीट ऑपरेशन तीसरी स्टेज है, इसमें सात से ग्यारह साल तक का बच्चा होता है। तो ग्यारह साल का बच्चा कॉन्क्रीट ऑपरेशन में होता है। तो कॉन्क्रीट ऑपरेशन में जब बच्चा आता है वो लेस ईगोसेंट्रिक हो जाता है। अब वो अपने बारे में ज़्यादा पसंद नहीं करता बात करना, मतलब कम हो जाता है, करता है लेकिन लेस कम हो जाता है, जितना एक सात साल का बच्चा पसंद करता है उतना नहीं, ठीक है। तो कॉन्क्रीट ऑपरेशन में क्या होता है, less egocentric and more aware of the outside world and events, और वो अपने आउटसाइड वर्ल्ड्स और इवेंट के प्रति ज़्यादा अवेयर हो जाता है, ठीक है। कॉन्क्रीट ऑपरेशन में सात से ग्यारह साल तक का बच्चा, इसका गोल क्या होता है, ऑपरेशनल थॉट। उसके मन में अब थॉट्स, विचार आना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तीसरा था कॉन्क्रीट ऑपरेशन। चौथी स्टेज है friend formal operation. Formal operation में जो बच्चा होता है वो किशोर अवस्था में आ जाता है, एक ट्वेल्व प्लस का बच्चा होता है, बारह साल या उससे ज़्यादा। तो फॉर्मल ऑपरेशन में एक किशोर अवस्था में बच्चा आ जाता है। एडोलोसेंट टू एडल्टहुड का जो बच्चा है वो फॉर्मल ऑपरेशन में आता है, ट्वेल्व प्लस एज का, ठीक है। इसका गोल क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स। अब इस बच्चे को जो एक एब्स्ट्रैक्ट का मतलब है जो दिखाई ना देता हो, ऐसे कॉन्सेप्ट्स उसे समझ आने लगते हैं जो एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स हैं, ठीक है। तो the individual demonstrates abstract thinking including logic, deductive reasoning, comparison, classification.
Grasp abstract concepts and relationship. जो ट्वेल्व प्लस का बच्चा है फॉर्मल ऑपरेशन में वो एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स को ग्रास्प करने लग जाता है, ठीक है, वो रिश्ते रिलेशनशिप्स को समझने लग जाता है, अच्छा ये मम्मी पापा या ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो जो एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स हैं वो किससे रिलेटेड है, ये कीवर्ड आप याद रखेंगे, ये फॉर्मल ऑपरेशन से रिलेटेड है आपका एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स, ठीक है, यहीं पर वो इनको ग्रास्प करने लग जाता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप इस थ्योरी को अच्छे से याद रखना, किससे कौन सी स्टेज से कितनी एज रिलेटेड है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये थ्योरी हमारी कंप्लीट होती है जीन पियाजे की स्टेज ऑफ डेवलपमेंट, जो कि एक कॉग्निटिविस्ट थ्योरी है। कॉग्निटिविस्ट थ्योरी का मतलब क्या होता है कि बुद्धि का विकास कैसे हुआ, बुद्धि से रिलेटेड जो काम है वो कॉग्निटिविस्ट थ्योरी में आपका आता है, जिसमें हमने पहली थ्योरी जीन पियाजे की समझी, स्टेज ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट, ठीक है, चार स्टेज हमने देखी। चलिए अभी हम इसमें दूसरी थ्योरी को समझते हैं। दूसरी थ्योरी है आपकी इनसाइट थ्योरी ऑफ कोहलर। देखिए कोहलर ने इनसाइट थ्योरी दी है, तो इनसाइट थ्योरी क्या है? Kohler was studying the behaviour of apes. तो यहाँ पर कोहलर क्या करता है फ्रेंड्स, एप्स का मतलब क्या होता है, वो मंकी जैसे थोड़े चिंपैंजी टाइप बंदर होते हैं ना, थोड़े बड़े बड़े से। तो यहाँ पर जो कोहलर है ना, कुछ एक्सपेरिमेंट को डिज़ाइन करता है, ठीक है, एप्स के बिहेवियर पर। तो क्या एक्सपेरिमेंट करता है, देखिए वो एक जाल लेता है बड़ा सा, ठीक है, उस पर ऊंचाई पर कुछ केले को लटका देता है, ठीक है, यहाँ पर वो चिंपैंजी टाइप बंदर होता है और यहाँ पर क्या करता है, वो इतनी ऊंचाई पर होता है कि उसका अगर वो हाथ से उत, मतलब उतारना चाहे ना केलों को, वो नहीं उतार सकता, जो चिंपैंजी टाइप बंदर है यहाँ पर, ठीक है। तो वो क्या करता है कोहलर, इस नेट के अंदर, इस जाल के अंदर कुछ बॉक्स रख देता है छोटे-छोटे, ठीक है। तो जो ये चिंपैंजी है ना, ये बंदर है, कुछ टाइम तक देखता है, केले को लेना चाहता है, ठीक है, खाने के लिए, पर वो नहीं ले पाता। तो इसके सामने एक प्रॉब्लम है यहाँ पर, अब इसका सॉल्यूशन उसे देना है उस बंदर को, ठीक है। वो क्या करता है, कुछ टाइम के बाद थोड़ा सा उछलता कूदता है, उसका हाथ नहीं जाता है। फिर वो क्या करता है, जो छोटे-छोटे बॉक्स रखे होते हैं ना, उन बॉक्स को जो है एक दूसरे के ऊपर रखता है, ठीक है, छोटे-छोटे बॉक्स को, देन उनके ऊपर चढ़ता है और वो केलों को इजीली ले लेता है। तो यहाँ पर कोहलर जो है एक दिमाग से रिलेटेड बिहेवियर पर काम कर रहे हैं, ठीक है, कि कैसे उसके सामने एक प्रॉब्लम थी, उसका वो सॉल्यूशन निकालता है। फिर एक दूसरा एक्सपेरिमेंट करते हैं इसी तरीके का, केले होते हैं, बंदर होता है वो चिंपैंजी टाइप, फिर भी उसका हाथ नहीं जाता है। तो इस बार क्या करते हैं कोहलर, इस बार बॉक्स ना रखकर छोटी-छोटी छड़ें जो आपस में जुड़ सकती थी, ऐसी छड़ों को वहाँ पर रखते हैं। तो फिर से वो कूदता है, उछलता कूदता है, उसको नहीं उतार पाता। फिर वो क्या करता है, जो छड़ें होती हैं ना, उनको आपस में जोड़ लेता है। जोड़ने के बाद वो उन केलों को ईजीली उनसे उतार लेता है, ठीक है।
तो यहाँ पर यही एक्सपेरिमेंट को वो करते हैं कोहलर। इनसाइट थ्योरी, इनसाइट का मतलब होता है अंदर से, इनसाइट का मतलब क्या होता है, एक अंतर्दृष्टि होती है ना, ठीक है, अंदर से जो आवाज़ आती है, इनसाइट का मतलब वो है, ठीक है। तो देखिए इनसाइट थ्योरी क्या है, insight learning is the realization of a problems solution. Insight theory क्या है, इनसाइट लर्निंग में व्यक्ति क्या करता है, उसे किसी प्रॉब्लम का रियलाइजेशन होता है और उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन का रियलाइजेशन होता है उसे अंदर से, उसके सामने कोई प्रॉब्लम है और उसका उसके सॉल्यूशन का रियलाइजेशन हो जाता है, उसकी अंतरात्मा उसे बता देती है कि उसका क्या सॉल्यूशन होना है, ठीक है। तो इनसाइट थ्योरी क्या है, insight theory, insight learning is the realization of a problems solution, ठीक है। It is completely cognitive experience. Completely cognitive experience का क्या मतलब है, बुद्धि से रिलेटेड जो अनुभव है, कॉग्निटिव का मतलब बुद्धि, ठीक है। It is completely cognitive experience that requires the ability, यहाँ पर किस एबिलिटी की ज़रूरत है, to visualise the problems. Problems को विजुअलाइज करना, हमें समझ आना चाहिए कि आखिर प्रॉब्लम क्या है, एंड द सॉल्यूशन इंटरनली, और उसका फिर हमारे अंदर से ही कोई सॉल्यूशन हमारे अंदर, हमारे मस्तिष्क, हमारे दिमाग में आना चाहिए, ठीक है। In the mind's eye, mind के अंदर उसका कोई सॉल्यूशन प्रॉब्लम का हमें दिख जाना चाहिए, इनसाइट अंदर से ही, ठीक है, अंतरात्मा आपको बताएगी। तो कोहलर की ये क्या थी, इनसाइट थ्योरी थी, ठीक है। तो इसमें वो एप्स पर कुछ एक्सपेरिमेंट करता है, देन इस थ्योरी को वो देता है। तो इनसाइट थ्योरी ऑफ कोहलर ये हमारी कंप्लीट होती है। देन कॉग्निटिविस्ट थ्योरी में आपकी तीसरी थ्योरी है फ्रेंड्स, गार्डनर्स का मल्टीपल इंटेलिजेंस, ठीक है। तो आप यहाँ पर याद रखेंगे जो मल्टीपल इंटेलिजेंस की बात किसने की है, गार्डनर ने बात की है। इन सब थ्योरी से प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हुए हैं, इसीलिए आप इनको ध्यान से समझना, अपने नोट्स बना लेना, ठीक है, ताकि आपको इधर उधर जाने की ज़रूरत ना हो, ठीक है। मैं आपको एक ही क्लास में इतना सारा कंटेंट प्रोवाइड करा रही हूँ, तो प्लीज़ सपोर्ट करना, ठीक है, और बताना भी कि आपको ये क्लास कैसी लगी, ठीक है, लास्ट में बताना। अभी काफ़ी सारा कुछ हमें सीखना है, तो आप कंटिन्यू देखना, ठीक है, बीच में बिल्कुल भी स्किप मत करना। देखिए तो गार्डनर का मल्टीपल इंटेलिजेंस, मल्टीपल इंटेलिजेंस किसने दिया है, गार्डनर ने दिया है। तो गार्डनर फ्रेंड्स इसमें क्या करते हैं, गार्डनर मल्टीपल इंटेलिजेंस की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स गार्डनर क्या करते हैं, इसमें प्रपोज्ड सेवन एबिलिटीज़। देखिए गार्डनर मल्टीपल इंटेलिजेंस की बात करते हैं। होता क्या है, हमारी सोसाइटी में आज भी सिर्फ एक ही इंटेलिजेंस को बढ़ावा दिया जाता है, सपोर्ट किया जाता है, वो भी है पढ़ने लिखने से रिलेटेड। अगर कोई बच्चा पढ़ता लिखता है तो मानते हैं कि यस ये इंटेलिजेंट है, ठीक है। लेकिन अगर उसके अंदर कोई और क्वालिटी है, वो सिंगर अच्छा है, गाता अच्छा है, डांसर है, उन सबको इंटेलिजेंस नहीं समझा जाता आज के उसमें उतना ज़्यादा, ठीक है, जितना।
तो गार्डनर यही कहते हैं कि ये सिर्फ लिंग्विस्टिक यानी पढ़ना लिखना ही एक इंटेलिजेंस नहीं है, ठीक है, इससे अलग भी अलग और भी इंटेलिजेंट हो इंटेलिजेंस हो सकती हैं। तो गार्डनर यहाँ पर मल्टीपल इंटेलिजेंस की बात करते हैं, जिसके लिए वो proposed seven abilities, seven abilities को प्रपोज्ड करते हैं। तो क्या है सेवन एबिलिटीज़ गार्डनर की? देखिए, पहला है म्यूजिकल, कि कोई व्यक्ति सिंगर हो सकता है, हो सकता है उसका इंटरेस्ट सिंगिंग में हो, वो अच्छा गाता हो, ठीक है। कोई विजुअल स्पेटल, विजुअल स्पेटल का मतलब होता है कोई ड्राइंग अच्छा करता हो, किसी का फोटोग्राफी में इंटरेस्ट हो, ठीक है, तो ये भी एक इंटेलिजेंस हो सकती है। तो मल्टीपल इंटेलिजेंस की बात करते हैं। तीसरा है वर्बल लिंग्विस्टिक, हो सकता है कोई व्यक्ति राइटर अच्छा हो, बुक का रिव्यू अच्छा करता हो, पब्लिशर्स हो, ठीक है। तो चौथा है लॉजिकल मैथमेटिकल, किसी को मैथमेटिक्स अच्छा आता हो। कोई बॉडीली किनिस्टिक, बॉडीली किनिस्टिक का मतलब है कोई डांसर, एथलीट, सर्जन बनना पसंद करता हो, उसकी अंदर ये सारी क्वालिटी हो, ठीक है। इंटरपर्सनल, इंटरपर्सनल में कोई इंस्ट्रक्टर्स हो, राइटर्स हो। इंट्रापर्सनल, इंट्रापर्सनल में कोई इंडिपेंडेंट लर्नर हो, जिसे खुद से सीखना पसंद हो चीज़ों को, ठीक है। तो इसीलिए गार्डनर ने ये कुछ मल्टीपल इंटेलिजेंस की बात की है, ठीक है। तो बस आपको इतना ही याद रखना है कि मल्टीपल इंटेलिजेंस किसने दिया है, तो गार्डनर ने दिया है, ठीक है। तो ये हो, हो गई फ्रेंड्स हमारी कॉग्निटिविस्ट थ्योरीज, ठीक है। तो यहाँ पर फिर से हमारा एक पूरा का पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। एक बार हम देखते हैं कि क्या हमने पढ़ा। देखिए, तो यहाँ से हमने स्टार्ट किया था एक न्यू टॉपिक जिसमें हम देख रहे थे कॉग्निटिविस्ट थ्योरी। एक मिनट, देखिए हमने यहाँ पर देखा कॉग्निटिविस्ट थ्योरीज को, जिसके अंदर हमने तीन थ्योरी को समझा। पहली जीन पियाजे का स्टेज ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट को हमने समझा, फिर हमने समझा इनसाइट थ्योरी ऑफ कोहलर को हमने देखा, ठीक है। फिर तीसरी थ्योरी हमने देखी गार्डनर की मल्टीपल इंटेलिजेंस, ठीक है। गार्डनर की मल्टीपल इंटेलिजेंस को हमने समझा। और अभी यहाँ पर हमारा जो कॉग्निटिविस्ट थ्योरीज थी ना वो कंप्लीट हो जाती हैं और हम फिर से एक नए टॉपिक पर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो न्यू टॉपिक क्या है हमारे सामने, लेवल्स ऑफ टीचिंग। हमें समझना होगा लेवल्स ऑफ टीचिंग को। तो फ्रेंड्स तीन लेवल होते हैं टीचिंग के, ठीक है। यहाँ पर आप याद रखेंगे जो लेवल्स ऑफ टीचिंग है ये किसने दिया है, ये मॉरिस एल बिग्गे ने इसको दिया है। देखिए तो मॉरिस एल बिग्गे ने लेवल्स ऑफ टीचिंग बताई हैं। तो तीन लेवल होते हैं टीचिंग के। पहला होता है मेमोरी लेवल, दूसरा होता है अंडरस्टैंडिंग लेवल और तीसरा होता है रिफ्लेक्टिव लेवल, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इनको याद रखना, ठीक है। देखिए तो सबसे पहले है memory level. Friends memory level क्या होता है? मेमोरी लेवल एक थॉटलेस लेवल ऑफ टीचिंग है। यहाँ पर सिर्फ जो फैक्ट होते हैं ना उनको रट्टा मरवाया जाता है, ठीक है, एक रट्टा लगाया जाता है, याद किया जाता है, फैक्ट को रटा जाता है। मेमोरी लेवल पर चीज़ों को याद रखने पर ज़्यादा फोकस किया जाता है, यहाँ पर सोचने विचारने पर फोकस नहीं होता। इसीलिए मेमोरी लेवल क्या है, एक थॉटलेस लेवल है, ऑफ टीचिंग का। टीचिंग का एक थॉटलेस लेवल है, ठीक है। It is concerned with memory, ये मेमोरी पर ज़्यादा फोकस करता है, याद करने पर। जो मेमोरी लेवल है ये लोवेस्ट लेवल ऑफ टीचिंग है, ठीक है। जितने भी ये तीन लेवल है ना, इनमें सबसे लोवेस्ट लेवल ऑफ टीचिंग क्या है? मेमोरी लेवल, ठीक है। तो मेमोरी लेवल में आपको फैक्ट्स को याद कराने पर ज़्यादा फोकस किया जाता है। अगर कहीं भी ये वर्ड आ रहा है ना, फैक्ट, ड्रिल वर्ड, ड्रिल का मतलब होता है प्रैक्टिस, अभ्यास, किसी डेट को आप बार बार याद कर रहे हैं, ठीक है। रिकॉल, रिकॉल वर्ड यहाँ पर आता है मेमोरी लेवल में, क्योंकि आप चीज़ों को रिकॉल करने पर फोकस करते हैं, ठीक है। मेमोरी लेवल पर चीज़ों को रटने, याद करने पर ज़्यादा फोकस किया जाता है, इसीलिए सब इसको सबसे लोवेस्ट लेवल माना जाता है टीचिंग का, ठीक है। दूसरा है आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल। अंडरस्टैंडिंग लेवल में क्या होता है, चीज़ों को अंडरस्टैंड किया जाता है। Understanding something is to perceive the meaning, किसी भी चीज़ को समझा जाता है, उसके मीनिंग को समझा जाता है। ग्रास्प द आइडिया, उस आइडिया को ग्रास्प किया जाता है। एंड कॉम्प्रीहेंड द मीनिंग, और जो भी टॉपिक है, सब्जेक्ट है, उसके मीनिंग को कॉम्प्रीहेंड करके समझा जाता है और विस्तार से उस चीज़ को समझा जाता है, ठीक है। आप किसी भी टॉपिक को, किसी भी सब्जेक्ट को इतना अच्छे से समझ जाते हैं कि आप उसके एग्जाम्पल्स देने लगते हैं, अपने पास से उस चीज़ को एग्जाम्पल्स दे सकते हैं, इतना अंडरस्टैंड आप उस चीज़ को कर लिए होते हैं, ठीक है। Seeking of relationship among facts and ideas, किसी फैक्ट और आइडिया के बीच में क्या रिलेशनशिप्स है, इस चीज़ को आप अंडरस्टैंड कर जाते हैं, तो ये आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है। ये जो वर्ड यहाँ पर लिखे हुए हैं एकदम की वर्ड हैं, आप इनको प्लीज़ याद रखना। जैसे कि ये लाइन है ना, ये आपको प्रीवियस ईयर में भी काफ़ी देखने को मिलेगी। Seeking of relationship among facts and ideas, कौन से लेवल है ये? अंडरस्टैंडिंग लेवल है। जब आप एक फैक्ट और आइडिया के बीच का रिलेशनशिप बताने लगते हैं, इट मीन्स कि आपने उसको अंडरस्टैंड किया है। आप एग्जाम्पल देते हैं, इट मीन्स कि आपने उसको अंडरस्टैंड किया है, ठीक है। किसी भी चीज़ का मीनिंग को कॉम्प्रिहेंड करते हैं तो ये आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल कहलाता है। तीसरा है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल, ठीक है। कहीं भी स्टेटमेंट में अगर एग्जाम्पल्स की बात हो रही हो ना, ये कीवर्ड है, तो वो अंडरस्टैंडिंग लेवल की बात कर रहा है, इट मीन्स, ठीक है। तो तीसरा है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल। रिफ्लेक्टिव लेवल में क्या होता है, it also means thinking deeply. Reflective level और हाईएस्ट लेवल है। देखिए reflective level highest level of teaching है। यहाँ पर डीपली थिंकिंग पर बल दिया जाता है, बहुत ही गहराई में आपको सोचना होता है, ठीक है। थिंकिंग डीपली अबाउट समथिंग, किसी चीज़ के बारे में आपको डीपली सोचना होता है रिफ्लेक्टिव लेवल में। तो रिफ्लेक्टिव लेवल के जो की वर्ड हैं आप इनको याद रखेंगे। अगर आप किसी चीज़ के बारे में डीपली सोच रहे हैं, थिंक कर रहे हैं, ठीक है, तो देखिए प्रॉब्लम सॉल्विंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग कौन से इसकी विशेषता होगी? रिफ्लेक्टिव लेवल, क्योंकि ये हाईएस्ट लेवल है टीचिंग का, ठीक है। और टीचिंग का तो मेन मकसद ही होता है क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करना, प्रॉब्लम सॉल्विंग को डेवलप करना, ठीक है। ये वर्ड आप याद रखेंगे। अगर कहीं भी क्रिटिकल थिंकिंग की बात हो रही है, प्रॉब्लम सॉल्विंग की बात हो रही है, इट मीन्स कि वो रिफ्लेक्टिव लेवल की बात कर रहा है, ठीक है।
एक चीज़ और, यहाँ जो रिफ्लेक्टिव लेवल होता है टीचिंग का, ये आप याद रखेंगे ट्रांजैक्शनल कम्युनिकेशन। रिफ्लेक्टिव लेवल की जो टीचिंग होती है उसमें कम्युनिकेशन कैसा होता है, ट्रांजैक्शनल कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। आपस में बात करते हैं सब, एक कॉन्सेप्ट को दूसरे से जोड़ा जाता है। तो यहाँ पर जो कम्युनिकेशन होता है, ये वर्ड याद रखना, ट्रांजैक्शनल कम्युनिकेशन यहाँ पर होता है। कहाँ होता है? रिफ्लेक्टिव लेवल में होता है, ठीक है। रिफ्लेक्टिव लेवल डीपली थिंकिंग पर बल देता है। तो ये थे आपके लेवल्स ऑफ टीचिंग, ठीक है। तो हमने यहाँ पर तीन लेवल देखे टीचिंग के, पहला मेमोरी लेवल, दूसरा अंडरस्टैंडिंग लेवल और तीसरा रिफ्लेक्टिव लेवल। मेमोरी लेवल सबसे लोवेस्ट है, रिफ्लेक्टिव लेवल सबसे हाईएस्ट लेवल है टीचिंग का। अंडरस्टैंडिंग लेवल, अंडरस्टैंडिंग लेवल पर किसी भी चीज़ के मीनिंग को कॉम्प्रिहेंड किया जाता है, एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं, फैक्ट और आइडियाज़ के बीच का रिलेशनशिप को समझा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका टॉपिक यहाँ पर ख़त्म, लेवल्स ऑफ टीचिंग। अभी हम दूसरा टॉपिक समझेंगे, एकदम न्यू टॉपिक है आपके लिए, ठीक है। तो पहले हमने कॉग्निटिविस्ट थ्योरी समझी थी जो कि बुद्धि से रिलेटेड थी। अभी यहाँ पर दूसरी थ्योरी स्टार्ट होती है सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी, ठीक है। इस थ्योरी में क्या होता है फ्रेंड्स कि हमारी जो नॉलेज है, हमारा जो ज्ञान है, वो हम कैसे सीखते हैं। तो कहीं ना कहीं ये थ्योरी कहती है कि हम समाज से मिलकर, समाज में मिलकर, लोगों से मिलकर बात करके अपने ज्ञान को बिल्ड करते हैं, ऐसा सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी का मानना है। तो इसमें भी हमें थ्योरी देखनी है। देखते हैं कि सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी में हमें कौन-कौन सी थ्योरी को समझना है। तो पहली है विगोटस्की की constructivist theory, constructivist theory sorry, ठीक है। दूसरी है विगोटस्की ने ही दिया है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। अभी हम ये समझने वाले हैं, लेकिन एक बार देख ले कि कितनी थ्योरी आखिर हमें इस वाले टॉपिक के अंदर समझनी होगी। पहले तो विगोटस्की की कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी को समझना है, दूसरा विगोटस्की का जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट को हमें समझना है, और क्या समझना है हमें इसके अंदर, देखिए तीसरा हमें समझना है प्रोग्रेसिव एजुकेशन जो कि जॉन डेवी ने दिया था, ठीक है। तो हमें जॉन डेवी का प्रोग्रेसिव एजुकेशन भी इसी के अंदर समझना होगा। देन हमारा कौन सा आता है, देखिए देन हमें समझना होगा कोऑपरेटिव लर्निंग थ्योरी को इसी के अंदर, ठीक है। तो चार थ्योरी हमारी हो गई है। देन हमें डेल का कोन ऑफ एक्सपीरियंस भी समझना होगा इसी के अंदर, डेल्स का कोन ऑफ एक्सपीरियंस जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देन हमें, हाँ, यहीं तक हमारी जो थ्योरी है, कितनी थ्योरी हो गई टोटल इस टॉपिक के अंदर, पांच थ्योरी, ठीक है। तो ये पांच थ्योरी हमें इस टॉपिक के अंदर समझनी होगी। कौन सी थ्योरीज हैं ये? ये थ्योरी है आपकी सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरीज, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। देखिए फ्रेंड्स, अभी काफ़ी कुछ बचा हुआ है हमारा Teaching Aptitude में, काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स अभी बचे हुए हैं, ठीक है, और बहुत सारे हैं जो कि अभी तो हमारा जो क्लास है ये काफ़ी बड़ा हो चुका है, लगभग वन आवर का क्लास हमारा होने वाला है, ठीक है। आपके लिए भी काफ़ी टफ होगा, और ज़्यादा अगर मैं इस क्लास को बड़ा करती हूँ उसको देखना, ठीक है।
तो हम एक काम करते हैं कि हम Teaching Aptitude का पार्ट टू बनाएंगे, ठीक है। पार्ट टू क्लास में आपके लिए इसकी लेकर आऊँगी। बिल्कुल हम यहीं से स्टार्ट करेंगे सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी से, और नेक्स्ट क्लास में हम पूरा Teaching Aptitude को अपना Complete कर लेंगे, ठीक है, ख़त्म कर लेंगे। तो आप इस क्लास के नोट्स ज़रूर बना लेना और अच्छे से समझ लेना आपको ये क्लास कैसी लगी, जो कंटेंट मैं आपको दी हूँ कितना आपको समझ में आया, कितनी हेल्पफुल है आपके लिए ये क्लास, हमें प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ताकि ऐसी ही जो इंपॉर्टेंट क्लास अभी आने वाली हैं, आपका एग्ज़ाम बहुत पास है ना, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताऊँगी ज़रूर, ठीक है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक ज़रूर करें अगर आपको पसंद आ रही है क्लास, ठीक है, और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको क्लास कैसी लगी है, ठीक है। तो मिलते हैं Teaching Aptitude के पार्ट टू में, ठीक है। तो थैंक यू फॉर लिसनिंग।